तो बीती रात फ्रांस की टीम ने इतिहास रच दिया, तकरीबन 20 साल बाद एक बार फिर विश्व कप जीता और पूरी देश में और पूरी ही दुनिया में ये कहें कि इसकी चर्चा है। लेकिन हमारा जो आज का सवाल है वो फ्रांस की जीत की बात तो करेंगे ही, लेकिन उसके साथ साथ हरभजन सिंह का एक बहुत दिलचस्प ट्वीट आया है और इस ट्वीट में वो कहते हैं कि हिंदुस्तान हमेशा हिंदू मुसलमान के झगड़े में रहता है, जबकि महज 41 लाख की आबादी वाला एक देश सिर्फ अंतिम 32 में पहुंचता नहीं है फुटबॉल के, बल्कि फाइनल भी खेलता है और फ्रांस जैसी एक ताकतवर टीम को चुनौती भी देता है। दुनिया जिक्र कर रही है आज क्रोएशिया का, लेकिन हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि सवा सौ करोड़ वाला एक देश आखिर अंतिम 32 तो छोड़ दीजिए, अंतिम चौंसठ में भी नहीं है, अड़सठ में भी नहीं है, जो टॉप क्वालिफाइंग नेशंस होते हैं उनमें भी उसकी लड़ाई वहां तक भी नहीं पहुंच रही है। सर, हरभजन सिंह के इस ट्वीट को आप किस तरह से देख रहे हैं कि हमारा एक जो देश है वो सिर्फ इसी लड़ाई में लड़, लड़ता रहता है, लड़ता रहता है धर्म की।
आप पिछले आप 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 लास्ट दो दिन का पॉलिटिक्स देखिए, प्रधानमंत्री इस देश के जाते हैं और वो मंच से खड़े होके ये बोलते हैं कि मैंने अखबार में ये पढ़ा है कि राहुल गांधी जी ने कहा है कि हिंदुस्तान कांग्रेस जो है वो मुसलमानों की पार्टी है। अरे अखबार में आपने और बाकी कुछ नहीं पढ़ा? बहुत सी चीज़ें होती हैं अखबार में पढ़ने के लिए, आपने अपने मतलब की चीज़ पढ़ ली।
नहीं, आप समर्थन में है कि नहीं है ये बताइए ना।
नहीं नहीं, समर्थन में
आप तो
आप हरभजन,
मैं मैं
बात
आप हरभजन सिंह के
एकदम
आप आप बता देते
ट्वीट का
बिल्कुल कहीं से कहीं नहीं, मैं वही मैं एकदम आ रहा हूँ, मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि वो बिल्कुल ठीक का है।
हम्म,
हम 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 हमारे जो कैप्टन हैं वो बिल्कुल हिंदू मुसलमान खेल रहे हैं, कोई हिंदू कोई मुसलमान, और हम जो हैं वो कहाँ हैं?
आपका कैप्टन कौन है? कैप्टन कौन है आपके साथ?
अरे जो हमारे हम, हमारे कैप्टन कहने से मतलब जो हमारे लीडर्स हैं वो कहीं कोई प्रयास नहीं है ना किसी स्तर पे।
जी
आप देख रहे हैं कि हाँ कोई बहुत बड़ा वो हो कि हम क्यों नहीं जा पाए, लास्ट हंड्रेड में भी नहीं है हमारी टीम, हम क्यों आज तक नहीं हो पाए?
नहीं, अब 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 है, अब है, अठानवे, अठानवे में है हमारी रैंकिंग।
अरे वो तो किसी तरह अभी चले गए।
जी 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 सर, आप इसको काउंटर करना चाह रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल काउंटर करना चाहता हूं और एक बहुत रिसेंट एग्जाम्पल से काउंटर करना चाहता हूं। एक ऐसी जगह से एक लड़की निकल के आई जहां पर पिछले कई सालों से लगातार दंगे हो रहे हैं, हिंदू मुसलमान के ही दंगे हो रहे हैं कि, और वो जगह का नाम है असम, हिमा दास। वो लड़की निकल के आई, उसने वो कारनामा कर दिया जो मिल्खा सिंह और पीटी उषा नहीं कर पाए।
बिल्कुल
तो जब हिंदू मुसलमान उस राज्य में हो रहा है और वहां से एक टैलेंट ऐसा निकल के आता है जो अपने बल पे जाता है, इसके घर में दो वक्त की रोटी नहीं है और जाके वो ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाता है।
मैं मुझे एक लाइन बोलने दीजिए।
नेशनल एंथम के समय वो लड़की खड़ी होकर रो रही थी, उसके आंखों से आंसू गिर रहे थे, पूरे देश ने देखा, सब भावुक हुए। तो ये एक बहानेबाजी है हिंदू मुसलमान। दूसरी चीज, जिस खेल से हरभजन सिंह आते हैं वो इसी देश के हैं, इसी देश में उनके अकॉर्डिंग हिंदू मुसलमान हो रहा है, लेकिन इसी देश की उस टीम ने 2011 में वर्ल्ड कप जीता, अभी भी नंबर टू पे है।
जी,
तो जब हिंदू मुसलमान होने के बावजूद जब क्रिकेट की टीम अच्छा कर सकती है तो फुटबॉल की टीम क्यों नहीं कर सकती है?
नहीं लेकिन, नहीं लेकिन मैं, मेरा, मैं,
ये मामला दूसरा है, ये मामला दूसरा है,
मैं, मैं एक चीज साफ कर दूं,
नहीं, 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 लेकिन ए, एक चीज, एक चीज मैं इसमें जोड़ना चाह रहा हूं कि जिस, जिस जो उदाहरण सर दे रहे हैं, मैं ऐसा मानता हूं कि वो वन ऑफ दोज, मतलब एक, एक घटना है,
हिंदू मुसलमान का मामला नहीं है।
मैं कह रहा हूं कि वो आप, आप नौगांव जाइए, आप हम लोग कल से वीडियो ही देख रहे हैं, मेरी भी बहुत क्यूरियोसिटी थी कि देखें कि वो बच्ची कहाँ से आई, क्या हुआ।
एक्सेप्शन है।
वो उसका वो इंडिविजुअल एफर्ट है, सरकार ने क्या किया उसके लिए?
नहीं नहीं एक एक चीज़ एक चीज़ एक चीज़ मेरा
या उसको कोचिंग दी है या कुछ की है?
सवाल है, ये बहुत मौजूद सवाल है। रियो ओलंपिक्स में हमने देखा था दीपा कर्माकर निकल कर आती है। आप देखते हैं कि 20-20 साल 20-20 साल की मेहनत के बाद एक खिलाड़ी निकल कर आता है और उसके बाद सरकार क्रेडिट लेने के लिए आती है। मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ सर कि
गवर्नमेंट हाँ यस सरकार आप
नहीं, वो
सरकार क्रेडिट, एक
एक क्रेडिट लेने आ गई।
वो मुद्दा दूसरा है, वो मुद्दा
सेकंड, नहीं
वो मुद्दा दूसरा है।
दूसरा है,
देखिए, मुद्दा वो
जी,
वो मुद्दा हिंदू मुसलमान का नहीं है।
दूसरा है और सरकार क्रेडिट लेने आती है, सरकार तो सबके लिए होती है। ऐसा नहीं है कि हिंदू मुस्लिम है तो यहाँ फीफा में नहीं पहुँच सकते।
फुटबॉल में हमने क्यों नहीं खेला अब तक, एक भी विश्व कप क्यों नहीं खेला है?
मैं मैं ये अभी लास्ट ईयर 2017 में अंडर 17 हुआ ना, उससे पहले तो वो भी नहीं हुआ था ना, ये हुआ ना। और 1950 में पहुँची थी ना इंडिया, क्वालिफाइंग में थी ना, ठीक है, उस समय लोग नहीं थे, नहीं थे।
वो तो वो तो सर वो तो सर वो तो द्वितीय द्वितीय विश्व युद्ध कारण था उसका, द्वितीय विश्व युद्ध कारण था उसका।
इसका मतलब ये थोड़ी कि क्रिकेट क्रिकेट बाकी बाकी ओलंपिक और इन चीज़ों में गोल्ड मेडल बढ़ गए ना, सारी चीज़ें तो पहले के कंपैरिजन में तो बढ़ तो रहे, पहले के कंपैरिजन में तो बढ़ रहा है ना।
सरकार सर कितने बढ़ गए सर, कितने बढ़ गए रियो में आपने, रियो में रियो में आपने कितने गोल्ड मेडल? नहीं, पहले के कंपैरिजन में घटे हैं।
इसका मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि हिंदू मुस्लिम,
पहले आप बीजिंग में देखिए, आप बीजिंग में देखिए हमने ज्यादा जीते थे रियो की तुलना में।
देखिए इसका मतलब ये नहीं कि हिंदू मुस्लिम की वजह से जो है यहाँ फीफा का जो है नहीं होगा या चीज़ें नहीं हो सकती, ये नहीं।
सर मेरा मेरा एक सीधा सा सवाल है, मेरा एक सीधा सा सवाल है,
विषय से भटके नहीं, हमारा बात यहाँ पे कि फुटबॉल की टीम आज तक हमारे देश का क्यों नहीं खेला?
क्यों नहीं खेली विश्व कप?
1930 फीफा 30 1930 में गठन हुआ और इतने साल हो गए, हमारी टीम एक बार भी नहीं पहुँच पाई। 50 की बात करते हैं, 50 में कोई ब्राज़ील जाना नहीं चाहता था, ब्राज़ील ने इन्वाइट किया कि इंडिया आकर के खेले, फिर भी उसमें टीम नहीं जा पाई और नहीं खेली। सवाल यहाँ ये उठता है कि पॉलिटिक्स हर चीज़ में यहाँ इन्वॉल्व है, चाहे क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, बैडमिंटन हो, वॉलीबॉल हो, बॉक्सिंग हो, हर चीज़ में। सर एक सेकेंड, हर चीज़ में इन्वॉल्व। लीडर कौन लीड कर रहा है, उसका प्रेसिडेंट कौन है, तो ये पॉलिटिकल पार्टी का है। बैडमिंटन का कौन है, ये पॉलिटिकल पार्टी। जब जो जिस सब्जेक्ट का जिस जिस नहीं जिस
हम सिर्फ ये जानना चाह रहे हैं कि 88 साल के इतिहास में, 88 साल के इतिहास में फुटबॉल के भारत फ़ुटबॉल वर्ल्ड कप क्यों नहीं खेला?
वो देखिए मुद्दा यहाँ पर डाइल्यूट हो रहा है, डाइल्यूट इसलिए हो रहा है, दो चीजें। एक चीज ये है कि हमारे यहाँ खेलों को बहुत प्रोत्साहन सरकार से नहीं मिलता, इस वजह से खिलाड़ी नहीं निकल पाते हैं और खेल अच्छे नहीं हो पाते हैं, जो हम लोग अभी बात कर रहे थे। दूसरा मुद्दा है जो हरभजन ने बोला हिंदू मुसलमान का, हमारी डिबेट हो रही है हिंदू मुसलमान के मुद्दे पे, ना कि इस मुद्दे पे।
हरभजन ने हिंदू मुसलमान क्यों बोला
नहीं, हरभजन
नहीं नहीं,
यार? इसीलिए तो बोला है।
हरभजन हरभजन ने यह भी तो कहा,
हर नहीं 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 नहीं,
हरभजन के कहने का यही तो मतलब है।
हरभजन ने ये हरभजन के कहने
आप मुझे ये बताइए कि फुटबॉल के फुटबॉल के कितने ग्राउंड इस देश में मौजूद हैं?
सुनिए एक बार एक बात एक बात।
फुटबॉल के कितने ग्राउंड मौजूद हैं?
नहीं, आठ से दस अच्छे ग्राउंड तो हैं,
हरभजन के
कितने हैं?
आठ से दस
कहने का वही तो मतलब
कितने ग्राउंड?
अच्छे ग्राउंड तो हैं
आप दिल्ली में मुझे बता दीजिए फुटबॉल के कितने अच्छे ग्राउंड मौजूद हैं?
बिल्कुल। जे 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 एन एल है।
हैं? क्रिकेट के जितने ग्राउंड हैं उस मुकाबले में फुटबॉल कहाँ स्टैंड करता है?
देखो कमो केस तो एक दो ग्राउंड हर जगह है।
फुटबॉल के बाद स्टार्स नहीं है, फुटबॉल के बाद स्टार्स नहीं है।
मैं
जिस दिन फुटबॉल के बाद स्टार्स पैदा होने शुरू हो जाएँगे, जिस दिन फुटबॉल को भी हिमा दास मिलनी शुरू हो जाएगी, धीरे धीरे आप देखिएगा फुटबॉल का क्रेज भी बढ़ना शुरू हो जाएगा।
वो कैसे पैदा होंगे?
अच्छा नवनीत अपनी बात जोड़ना चाह रहे हैं, बताइए नवनीत।
देखिए सबसे बड़ी बात है आजकल जो है हिंदू मुसलमान से राजनीति मैं टॉपिक पे होता हूँ फुटबॉल क्या हो रहा है नहीं हो रहा है क्योंकि हमारे भविष्य अगर हमारे भूतकाल में अगर अच्छे क्रिकेटर या कोई निकलते तो उसके आगे उसकी खेल होती है। अगर अच्छे एथलीट होते चलिए एक अलग टॉपिक हो गया इस पर जाना नहीं है। जाना हरभजन सिंह ने ट्वीट क्यों किया? आजकल हर कोई अगर आपका कोई प्लेयर है आपका खत्म हो गया करियर खत्म हो रहा राजनीति में उतर जाइए। आप फ़िल्म स्टार है राजनीति में उतर जाइए। वो एक एक शुरुआत है। राजनीति में आने का
मतलब आप ये कहना चाह नहीं नहीं मतलब आप नहीं मतलब ये ये कहना चाह रहे हैं कि हरभजन राजनीति को साध रहे हैं।
राजनीतिक सर
हरभजन क्या राजनीति को साध रहे हैं अपने इस ट्वीट के जरिए?
मैंने बात तो पूरा होने दीजिए, बात पूरा होने एक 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 गेटवे हिंदू मुसलमान पे बोलिए, राजनीति में कदम रखिए।
नहीं नहीं देखिए
आप हिंदू मुसलमान से आप डिसाइड हो जाते हैं कि किस तरह आपका झुकाव। आजकल ऐसे सिनेरियो हो रहा है।
नहीं पर हिंदू मुस्लिम से मतलब ये नहीं कि फीफा
नहीं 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 नहीं, लेकिन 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 एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। लेकिन ये एक अच्छा पॉइंट है कि क्या हरभजन इससे सियासी माइलेज चाहते हैं? क्योंकि हिंदू मुसलमान की बात आज जो भी करता है,
देखिए इसका एक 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 तर्क तो है इस बच्चे की बात में, बात आप इसकी बात को खारिज नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, लेकिन हरभजन ने फिलहाल जो हरभजन का ट्वीट है वो सियासत के लिए नहीं है।
माइलेज तो देता है हिंदू मुसलमान पे कुछ भी बोलना।
हरभजन ने एक तंज कसा है, आप उसको एक आम आदमी की तरह उसने सिर्फ हरभजन ने नहीं किया है। आप कुमार विश्वास के ट्वीट को देखिए, सेम लाइन उन्होंने भी लिखी है, कई और बड़े लोगों ने सेम लाइन लिखी है।
नहीं, लेकिन कुमार विश्वास को पॉलिटिकल माइलेज लेने की इस वक्त पे जरूरत नहीं है। सर, मेरा सवाल आपसे है कि हरभजन सिंह के इस ट्वीट से क्या आपको लग रहा है कि वो पॉलिटिकल माइलेज लेने की भी कोशिश कर रहे हैं? नहीं, लेकिन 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 ये एक अच्छा अच्छा पॉइंट है कि हरभजन क्या इससे पॉलिटिकल माइलेज लेना
नहीं नहीं देखिए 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 क्या है क्या है?
देखिए ये
चाह रहे हैं,
नहीं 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 नहीं।
पॉलिटिकल माइलेज की बात नहीं, वो एक ये नहीं नहीं वो वो बात है कि आज की सियासत में हो क्या रहा है, सिर्फ पॉलिटिक्स हिंदू मुस्लिम को लेकर के ही कंट्री नहीं, डेवलपमेंट की बात आज क्या है, हट गया है, मुद्दा क्या है, पोलराइजेशन पे आ गया।
क्योंकि हिंदू मुसलमान पर आज जो भी बात करता है, हिंदू मुसलमान पर आज जो भी बात करता है,
यहाँ खेल की बात यहाँ हो रहा है, खेल में आप हर चीज़ में रिजर्वेशन की बात करते हैं, खेल में कि कोई भी आदमी नहीं बोलता कि हम खेल को बढ़ावा देंगे,
खेल क्रिकेट में हिंदू मुसलमान है।
इलेक्शन वो तो सबसे
नौकरी में
जब कश्मीर से आया था एक प्लेयर क्रिकेट का, क्या नाम था उसका, कश्मीर से एक प्लेयर आया था, तो उसको बार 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 उसको हर बार प्रधानमंत्री जी जाते हैं, हाँ, परवेज रसूल आए क्रिकेटर, बार बार प्रधानमंत्री जाते हैं और बार बार ये कहते हैं कश्मीर में कि यहाँ का क्रिकेटर है, क्या कहने की जरूरत है, वो तो इंडिया के लिए खेल रहा है।
इंपॉर्टेंट इलेक्शन ईयर है सारी चीज़ें तो होंगी।
मुसलमान हमारे क्रिकेटर गिनते रहते हैं, ग्यारह टीम में कितने मुसलमान है, पूरा हर चीज, हर चीज में नो नो, हर चीज में हिंदू मुसलमान आ रहा है।
नहीं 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 ये गलत है। ये पूरी तरीके से गलत है। देखिए ये ये थोड़ा सा ये ये बयान एकदम इनकी बात एकदम गलत है। परवेज रसूल को अगर बोला भी गया, उसको अगर उसका तारीफ़ की गई तो इस वजह से की गई कि वहाँ का जो यूथ भटक रहा है वो दूसरी तरफ़ मुड़े, वो मुद्दा दूसरा है।
वो थोड़ा सा उदाहरण ले उनसे, वो थोड़ा उदाहरण ले।
दूसरी चीज, इस देश में मुस्लिम खिलाड़ियों ने बहुत अच्छा किया है,
वो चाहे वो किसी फील्ड में कश्मीर का युवा है, वो काउंट हो रहा है।
देखिए लेकिन सबसे
मुस्लिम खिलाड़ियों ने बहुत अच्छा किया है, हर क्षेत्र में अच्छा किया है, और कभी हिंदू मुसलमान का खेल खेल में आज तक कभी सुनाई को नहीं पड़ा है।
जो है अच्छा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि
ठीक है,
आखिर जी
हिंदू मुस्लिम की बात तो होती रहेगी लेकिन सवाल ये कि क्या फुटबॉल के लिए क्या कर रहा है कंट्री? मतलब फुटबॉल में हम क्यों नहीं पहुँच रहे हैं इसके लिए होना।
हरभजन ने क्या किया फुटबॉल के लिए? मैं आपसे पूछता हूँ, आप तो स्पोर्ट्स के ही रिपोर्टर हो।
ये तो इलेक्शन ईयर है हिंदू मुस्लिम ये सारी चीज़ें तो आती रहेंगी लेकिन क्या फीफा फीफा में कभी हमारी क्वालिफाइंग में भी एंट्री हो
ये बात है।
नहीं नहीं, मुझको आप बताइए, सुनील छेत्री, सुनील, मेरी, मेरी, सुनील छेत्री को रोक के बुलाना पड़ा दर्शकों को कि भैया आओ हमारा मैच देखो, आप स्पोर्ट्स के रिपोर्टर हो, बहुत टाइम से स्पोर्ट्स कवर करते हो, फुटबॉल इतना पूरा हमने वर्ल्ड कप कवर किया कवर किया।
पाएगी? ये एक बड़ा सवाल है।
मुझे आप बताइए ना, हरभजन सिंह ने क्या किया फुटबॉल के लिए? सवाल उठाने के लिए मैं कुछ भी बोल
नहीं, बात तो सही है,
हाँ, एक बात और है, हरभजन सिंह जो है, हरभजन सिंह को देखना चाहिए था।
दूं, हरभजन सिंह ने कौन सी टीम खरीदी हुई है बताइए?
हरभजन सिंह को इतने चीजों में बस हिंदू मुसलमान दिखाई दिया। दूसरी चीज, स्पोर्ट्स में इतना भ्रष्टाचार, मैं भी स्टेट खेल चुका हूँ, मैं डिस्ट्रिक्ट खेल चुका हूँ, मैं अपने आंखों से देख चुका हूँ एथलीट में कितने भ्रष्टाचार है, वो नहीं दिखाई देता उसको। उसको बोलना चाहिए, उसको ग्राउंड लेवल पे काम क्यों नहीं, सीधा सिंपल सा है, ट्वीट है, चार लाइन लिखना है, हिंदू मुसलमान लिख दिए।
खेल से राजनीति को अलग करके देखा जाए, जहां राजनीति, जहां ऐसे लोग घुसे हुए खेल में जो कि फुटबॉल खेल नहीं सकते, क्रिकेट का बैट पकड़ नहीं सकते, लेकिन वो फेडरेशन में।
एक और एक नहीं, एक और एक और बहुत प्रैक्टिकल चीज मैं लास्ट में, एक और बहुत एक एक लास्ट एक प्रैक्टिकल चीज मैं लास्ट में बोलना चाहता हूँ।
ठीक है। एक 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 आखिरी, एक आखिरी
ठीक है, हम ये मानते हैं कि हम फुटबॉल में बहुत आगे नहीं है, तो क्या क्रोएशिया या जो अभी फ्रांस जीता क्या वो क्रिकेट में आगे है? हम किसी में तो आगे हैं, हम उसको ठीक कर रहे हैं और ठीक करेंगे, फुटबॉल को भी ठीक करेंगे, लेकिन हम फुटबॉल में आगे नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि हम खत्म हो गए हैं,
अरे यही बात तो हरभजन ने भी कही है, यही
नहीं लेकिन
यही नहीं कि हम खत्म हो गए, लेकिन
बात हरभजन ने भी कही है।
नहीं, लेकिन इस बात को कहने का कोई और तरीका हो सकता था।
हिंदू मुसलमान जोड़ के नहीं कहना चाहिए, और तरीके से बोल सकते थे ना, हिंदू मुसलमान से बोलने की जरूरत नहीं थी।
और तरीका हो सकता था आपको हिंदू मुसलमान के नाम से इस पूरे के पूरे डिबेट को जोड़ने की ज़रूरत नहीं थी। इसमें कई सारे पॉइंट्स निकल कर आते हैं कि क्या वो पॉलिटिकल माइलेज लेना चाहते थे, क्या वो हिंदू मुस्लिम के बीच तुलना क्यों की गई, उस सिनेरियो को क्यों उठाया गया जिससे हमेशा देश कहीं ना कहीं एक तरह से अपने आप को अलग हट कर देखना चाहता है कहीं ना कहीं। और सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि हरभजन सिंह ने आखिर फुटबॉल के लिए अब तक किया क्या है कि आज वो इतने बड़े बड़े सवाल ट्विटर के माध्यम के जरिए खड़े कर रहे हैं। उनकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत अच्छी है, अगर वो कुछ अच्छा बोलते फुटबॉल के बारे में तो निश्चित तौर पर लोगों को एक इंस्पिरेशनल मैसेज तो ज़रूर मिलता। तो हमारे तमाम जो अतिथि हमारे साथ जुड़े थे उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप देखते रहिए इंडिया न्यूज़।